फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक पानी में डूबे हुए शहर की और जानेंगे यहाँ की संस्कृति और यहाँ का व्यापार कैसा था, यहाँ का रहन सहन कैसा था। A lot to know, a lot to discuss. और मैं हूँ आपका दोस्त Shivendra Rajput. चलिए शुरू करते हैं। Indus valley civilization, it was situated on the bank of Indus river. इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं क्योंकि सबसे पहले हड़प्पा शहर की खोज हुई थी। इसकी खोज 1920 ईस्वी में हुई थी। हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। इसके कई और मेन, मेन शहर हैं जिसमें से प्रमुख मोहनजोदारो भी है जो कि इंडस रिवर के किनारे स्थित है। इसका टाइम पीरियड 3300 बीसी से 1700 बीसी माना जाता है। इसे ब्रॉन्ज युग भी कहा जाता है। इसमें कहीं भी आयरन का इस्तेमाल नहीं हुआ है, सिर्फ ब्रॉन्ज से बने हुए धातु प्राप्त हुए हैं। यहाँ के व्यक्ति मेनली ट्रेडिंग सोसाइटी पे फोकस करते हैं। They are not the warriors, they are traders. और एक सबसे महत्वपूर्ण फीचर्स है Indus valley Civilization की कि यहाँ टाउन प्लानिंग बहुत अच्छी होती थी, मतलब नगरीय व्यवस्था थी, जिसमें कि पूरे भाग को दो भागों में बांटा गया था। सीटाडेल, ये शहर का ऊपरी क्षेत्र होता था, जैसे इस, इस पिक्चर पे दिख रहा है ऊपर, ऊपर वाला भाग, इसे सीटाडेल कहा जाता था। और इधर नीचे वाले क्षेत्र जहाँ, यहाँ नॉर्मल लोग रहते थे, जैसे फार्मर, किसान और जो ट्रेडर्स होते थे। Unique features of Indus valley civilization, सभी के घरों में टॉयलेट होते थे जो कि नालियों से जुड़े होते थे। नालियों से सारा पानी शहर से बाहर निष्कासित हो जाता था, किसी रोड पे या किसी के घर के सामने नहीं पड़ा होता था। एक सबसे इम्पोर्टेंट फीचर्स है कि यहाँ सेम साइज के ब्रिक्स होते थे सारे जगह पे, चाहे वो हड़प्पा हो, चाहे मोहनजोदारो, चाहे लोथल, सभी जगह के जो ब्रिक्स होते थे वो एक साइज के होते थे। हड़प्पा सभ्यता में कई पीरियड्स हैं या कई पीरियड्स में ये डिवाइड है, जैसे अर्ली पीरियड, मैच्योर पीरियड, फिर लेटर पीरियड। ये डेवलपमेंट ऑफ पीरियड्स हैं। इसका मैच्योर पीरियड, हड़प्पा सभ्यता का मैच्योर पीरियड सत्ताईस सौ बीसी को बोला जाता है। Farming and agriculture are the main economic activity. इसके साथ साथ ट्रेडिंग भी बहुत महत्वपूर्ण एक्टिविटी थी इनकी। मेटल के रिसोर्सेज थोड़ी कम हुआ करते थे, इसलिए इसे ब्रॉन्ज मेटल, ब्रॉन्ज युग कहा जाता है। अब ये, अब ये भी जान लेते हैं कि ट्रेडिंग किसके साथ करते थे। ये ट्रेडिंग सुमेरियन सिविलाइजेशन के साथ करते थे, जहां अभी इराक है। जैसे इंडिया में Indus valley Civilization थी, वैसे ही इराक में सुमेरियन सिविलाइजेशन थी। उन्हीं के साथ ये ट्रेड करते थे through the Arabian Sea and the Persian Gulf.
बहुत सारी चीज़ें हमें Indus valley Civilization की मिली हैं, जिसमें से कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जैसे पशुपतिनाथ सील। इसमें पशुपतिनाथ भगवान के इर्द गिर्द में कुछ बुल कह सकते हैं या बैल कह सकते हैं, इनके चित्र हैं। इसके बाद एक डांसिंग गर्ल, मतलब डांसिंग गर्ल स्टैचू कहते हैं इसे। ये ब्रॉन्ज मेटल के कारीगरी का अद्भुत नमूना है। पाँच हज़ार साल पहले जब इसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते थे तब इसे बनाया गया था। कई साइंटिस्टों का मानना तो ये भी है कि ये हड़प्पा सभ्यता का नहीं है। फिर फिर इनके बाद आते हैं प्रेस्ट स्टैचू। ये हैं बाबा टाइप, मतलब ये बाबा टाइप के स्टैचू है, इनकी आंखें बंद हैं जैसे कोई मेडिटेशन पे लीन होता है। फिर आते हैं हड़प्पन सील्स। वहाँ पैसा नहीं होता था तो व्यापार करने के लिए सील्स का उपयोग करते थे, जिसमें से ये विभिन्न प्रकार की सील्स हैं। अब हम जानेंगे लाइफ्स ऑफ पीपल, वहाँ की जीवन शैली कैसे थी। ज़्यादातर लोग एग्रीकल्चर एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते थे, इसके बाद ट्रेडिंग, और उनका रिलीजन थोड़ा मिस्टीरियस है वहाँ के लोगों का। कहा जाता है वो एनिमिज़म थे, एनिमिज़म टाइप का था कि नेचर लवर थे, नेचर पे बिलीव करते थे। इसके अलावा वो बहुत से भगवान को पूजते थे, जिसमें से बुल की भी पूजा करते थे, बैल की भी पूजा करते थे। इसलिए हमें देखने को मिलेगा कि बहुत से सील्स में बुल का चित्र बना होता था, और वहाँ जब खुदाई हुई तो वहाँ पे बहुत से आकृति में बुल की आकृति बनी हुई थी। सोशल क्लास दो भागों में बटा था। जो रूलिंग क्लास था वो सिटाडेल, मतलब उस क्षेत्र के ऊपरी वाले क्षेत्र में सिटाडेल में रहती थी, और जो आम जनता, इंसान, फार्मर्स, ट्रेडर्स थे, वो जो नीचे वाला एरिया था वहाँ रहा करते थे। जहाँ अब बात कर लेते हैं यहाँ की फेमस सिटीज़ के बारे में कि फेमस सिटीज़ कौन कौन सी थी। सबसे पहले आता है हड़प्पा, जो कि रावी नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ से सिंगल रूम के एविडेंस मिले हैं। सड़कें यहाँ की आयताकार होती थीं। फिर आता है कालीबंगा। यह शहर का यह शहर घाघर रिवर के दक्षिणी छोर में राजस्थान में स्थित है। यहीं से कॉपर टेक्नोलॉजी की जानकारी मिलती है। आयताकार कुएं के साथ साथ जानवरों की हड्डियां भी प्राप्त हुई हैं। फिर आता है Dholavira. It is consider as the grandest cities of that time. उस टाइम का मेन ट्रेडिंग सेंटर भी माना जाता है इसे। इसके बाद लोथल, यहाँ से बेड फैक्ट्री और मेसोपोटामिया सील प्राप्त हुए हैं। चावल की खेती के साक्ष्य भी यहीं से प्राप्त हुए हैं। फिर आता है राखी घरनी, sorry Rakhi Garhi. It is the most prominent sites of Indus valley civilization. यहाँ पर लड़के और लड़की के हड्डियों का ढांचा प्राप्त हुआ है। इसके साथ साथ एनिमल हस्बेंड्री के साक्ष्य भी यहीं से प्राप्त हुए हैं। अब हम जान लेते हैं कि Indus village Indus valley civilization का अंत कैसे हुआ। इसके कई कारण हैं, जिसमें से पहला कारण माना जाता है फेमाइन या भुखमरी या सूखाग्रस्त, फेमाइन हंग्री। दूसरा जो कि सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है इकोलॉजिकल फैक्टर। सबसे ज़्यादा जैसे कि नेचुरल डिजास्टर और फ्लड, अर्थ के और यह उस जगह में आज भी फ्लड आते हैं। और तीसरा माना जाता है आर्यन इन्वेजन थ्योरी, कि आर्यन सेंट्रल एशिया से आए और हड़प्पा सभ्यता को ख़त्म कर दिए और एक नई सभ्यता सिविलाइजेशन बसाई, जिसे आर्यन सिविलाइजेशन कहा जाता है। At last but not the least, Shivendra Rajput signing out.